Hi everyone, welcome to my channel Goldy Hunjan makeup studio. So आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ ऑफिस मेकअप। जब कोई भी लेडी ऑफिस के लिए जाती है तो उनको होता है कि हम एक मिनिमल सा तो फिनिशिंग दें फेस को, बट वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये फिनिशिंग हम कैसे देंगे। और ये जो मैंने आज आपको मेकअप सिखाया है ये ऑन डिमांड है, क्योंकि काफ़ी लोगों ने मुझे पूछा है जो working ladies हैं कि सर आप जो मेकअप सिखाते हो वेडिंग के लिए तो आप अच्छे से मेकअप सिखाते हो, बट अगर हम लोग ऑफिस जाते हैं तो मेकअप कैसे करें। सो, इस ट्यूटोरियल को आप पूरा देखो। इसमें मैंने बहुत ही कम प्रोडक्ट्स के साथ एंड वेरी इजी टेक्निक के साथ ये वाला जो मेकअप लुक है वो सिखाया है। आप किसी भी प्रोफाइल में हो, चाहे आप डॉक्टर हो, एडवोकेट हो या आप कॉरपोरेट में हो या किसी और आप प्रोफाइल में हो, तो आप ये वाला मेकअप लुक कर सकते हो या फिर इसमें से कुछ चीज़ें कस्टमाइज़ भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंगली। अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन आती है तो आप मुझे वो कमेंट्स में पूछ सकते हैं एंड साथ के साथ ये बताना मत भूलना कि ये आपको मेकअप कैसा लगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलना। सो, अभी जो हम लुक स्टार्ट कर रहे हैं ये उन लेडीज़ के लिए जो ऑफिस जाते हैं, तो इस लुक को हमने ना, नाम ही वो दिया कि ऑफिस लुक। तो इसमें हम स्किन प्रेप वैसे करेंगे जो आपके स्किन का टाइप है, चाहे ड्राई है या ऑयली है, उसके अकॉर्डिंगली आपने अपनी स्किन को प्रेप करना है। और इस लुक का जो मेन हमारा वो रहता है कि लुक कैसे क्रिएट करें, इसमें मेकअप बिल्कुल मिनिमल होना चाहिए, बट ये भी नहीं कि मेकअप करेंगे नहीं, क्योंकि जब भी आप ऑफिस में जाते हैं तो वहाँ पे प्रेजेंटेबल दिखना भी ज़रूरी होता है। तो मेकअप को बिल्कुल मिनिमल एंड डिसेंट वे में करेंगे। सो, मैंने इनके फेस के ऊपर पहले टोनर अप्लाई किया एंड टोनर के बाद अब मैं मॉइस्चराइज़र कर रहा हूँ। आज मैं इस लुक का स्पेशल ट्यूटोरियल इसलिए क्रिएट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर या फेसबुक के ऊपर काफ़ी फीमेल्स ने जो वर्किंग है उन्होंने मैसेजेस किए हैं या कमेंट्स किए हैं कि हमें वो मेकअप भी सिखाओ, अगर हम ऑफिस के लिए जाते हैं तो कैसे रेडी हो सकते हैं। सो, इस मेकअप का ये है कि इसमें कुछ चीज़ें कस्टमाइज़ होंगी जो आपको अपनी स्किन के अकॉर्डिंगली करनी होगी, बट जो चीज़ें इसमें आपने करनी है वो मैं आपको साथ के साथ बताऊंगा जो हम अवॉइड नहीं कर सकते। और इस लुक के अंदर हमें जो मेकअप है, आई शेडो, पिगमेंट्स हैं, वो कैसे यूज़ करने हैं, ठीक है। अभी हमने क्या किया, स्किन को हमने प्रेप कर लिया एंड then ये जो मैं एप्लीकेशन कर रहा हूँ ये आप हैंड्स के साथ कर सकते हो, क्योंकि जब हम सेल्फ मेकअप करते हैं तो उसमें हैंड यूज़ कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे सेल्फ नहीं कर रहा हूँ तो इसके लिए मैंने ब्रशेज़ ही यूज़ किए यहाँ पे। और इस लुक को हम बिल्कुल भी प्रोफेशनल टच नहीं देंगे कि ये ना लगे कि आप डेली बेसिस पे बाहर से रेडी होके आ रहे हो, ठीक है। तो हमें बिल्कुल ही मिनिमल सा रखना है। अगर आपकी आईलिड्स ऑयली होती हैं या आपकी आईलिड्स के ऊपर ऑयल आता है या आपका फेस ऑयली है तो आप मैटिफाइंग प्राइमर यूज़ कर सकते हो। इनकी स्किन नॉर्मल टू ड्राई है तो इनके लिए मैं सिर्फ यहाँ पे आईज़ के लिए मैटिफाइंग प्राइमर यूज़ करूँगा फ्रॉम प्रॉश, और बहुत ही मिनिमल सा अप्लाई करेंगे, हम ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे। हैंड्स के साथ, फिंगर्स के साथ कर सकते हो। फिंगर के साथ आप ऐसे अप्लाई करो जैसे मैं ब्रश के साथ कर रहा हूँ, और उसके बाद आपने इसको सेटल होने के लिए छोड़ना फॉर फ्यू सेकेंड्स। आप देखना ये मीनवाइल एकदम मैटिफाई इफेक्ट देगा आइज़ के ऊपर।
ठीक है? एंड then हम यहाँ पे पूरे का पूरा मेकअप कंसीलर्स के साथ करो, करेंगे। अगर आप मान लो फाउंडेशंस यूज़ नहीं करते हो या फिर यूज़ नहीं करना चाहते, आपको चाहिए कि कोई मिनिमल सी या रीज़नेबल सी कोई किट हो जिसके अंदर आप मेकअप कर सको। अगर किसी की स्किन नॉर्मल या फिर ड्राई है तो उसके लिए हम ये वाले कंसीलर यूज़ कर सकते हैं। ये जो कंसीलर पैलेट है शोपैरल की तरफ से है एंड काफ़ी रीजनेबल भी है। एंड हमें जैसे मिनिमल सा मेकअप चाहिए तो इसमें से ही मैं सारा मेकअप इनका करूँगा। तो आइज़ के लिए जो मैं इनके आई शेडो सॉरी आइज़ के लिए जो मैं बेस पिक करूँगा वो देखो मैंने इनकी स्किन के बिल्कुल क्लोज रखा है कंसीलर पैलेट को, जो कि शोपैरल की कंसीलर पैलेट है। तो ऐसे हम स्किन टोन के अकॉर्डिंगली जो है कलर्स वो पिक कर सकते हैं। अगर आप देखो ये लाइट से लेके डार्क तक जा रहा है और इनकी जो स्किन के बिल्कुल क्लोज कलर है वो ये वाला कलर है। तो इस कलर को मैं इस कलर के साथ मिक्स करूँगा सो that कि इनके फेस को थोड़ी सी ब्राइटनेस भी मिले। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पे ये कंसीलर अप्लाई करूँगा हल्का सा आइज़ के ऊपर। आप देखो इस कंसीलर के साथ इनके फेस के ऊपर वार्मथ आ रही है, बट मुझे थोड़ी सी ब्राइटनेस भी चाहिए। सो ये देखो दोनों कंसीलर हमने मिक्स करे और यहाँ पे मुझे एक नेचुरल सा कलर मिल गया, ठीक है। तो ऐसे हम एक आई शेडो पैलेट के अंदर से कलर्स क्रिएट कर सकते हैं, मल्टीपल कलर्स आप क्रिएट कर सकते हो। सो, दूसरी आई के ऊपर मैं ऑलरेडी मिक्स करके ही यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। आईज़ के ऊपर एप्लीकेशन करने के बाद अब हम ब्यूटी ब्लेंडर के साथ, ठीक है, यहाँ पे मैंने सेट कर दिया। ये वाली एप्लीकेशन आपने सेटिंग जो है मेकअप की वो हैंड से नहीं करनी, आपको ब्यूटी ब्लेंडर ही यूज़ करना है। एंड uh, उसके बाद अगर आप काजल लगाते हो या लाइनर लगाते हो वो आपके ऊपर है, बट जो मैं इनके लिए लुक दे रहा हूँ वो आप डायरेक्टली काजल यूज़ करो, क्योंकि सुबह सुबह वैसे भी सबको जल्दी होती है ऑफिस जाने के लिए, तो लाइनर जेल लाइनर की एप्लीकेशन अच्छे से नहीं आती है, अप्लाई नहीं कर पाते, तो ऐसे आप काजल पेंसिल यूज़ कर सकते हो, इजी है। और यहाँ पे मैंने इनके सिर्फ लैश लाइन के साथ ऐसे काजल अप्लाई किया और इसको मैं हल्का सा स्मर्ज भी कर दूंगा। अदरवाइज़ अगर आप अकेला काजल भी लगा, मतलब as a kajal as a liner भी लगा सकते हो। आप आइज़ ओपन करना और आप देखो आइज़ के ऊपर काजल एप्लीकेशन के साथ ब्राइटनेस आ गई एंड I define भी हो गया। तो दूसरे आई के ऊपर भी हम ऐसे ही एक मिनिमल सी लाइन देंगे। तो जब भी आप ऑफिस के लिए मेकअप कर रहे हो तो आपने एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि ये जो मेकअप होता है ये नॉर्मल मेकअप से जो हम पार्टी मेकअप करते हैं उससे बिल्कुल डिफरेंट मेकअप होता है और इसमें हम ज़्यादा कलरफुल आई शेडोज़ या फिर शिमर्स नहीं यूज़ करते। सो लाइनर एप्लीकेशन करने के बाद मैं लाइनर को हल्का सा स्मर्ज कर लूँगा ब्रश के साथ। सो ये वाली सारी एप्लीकेशंस ब्रश के साथ ही होंगी।
लाइक this. सो यहाँ पे काजल एप्लीकेशन करने के बाद मैंने उसको सॉफ्टली ब्लेंड कर लिया। अब देखो जो मैं यहाँ पे आई शेडो के कलर्स पिक करूँगा वो हम ये वाले कलर्स बिल्कुल भी नहीं पिक करेंगे, ये सारे कलर्स हैं पार्टी के लिए। बट अगर हम ऑफिस के लिए रेडी हो रहे हैं तो हम मैट शेड्स के साथ ही पूरे का पूरा मेकअप करेंगे। तो यहाँ पे जो मैं अभी कलर पिक करूँगा वो ये वाला कलर लूँगा। इस सब मेकअप में हमें कोई ट्रांजिशन कलर या फिर हमें कोई शिमर्स नहीं यूज़ करने। डायरेक्टली मैंने जो स्किन टोन के क्लोज कलर है आप वो पिक कर सकते हो, या फिर थोड़ा सा डार्क भी ले सकते हो सो that कि आई के ऊपर स्मोकी इफेक्ट आए और बिल्कुल न्यूट्रल लगनी चाहिए आईज। सो लाइक this. तो दूसरी पे भी हम सेम मेकअप करेंगे। इस I look के अंदर हमें इनर कॉर्नर को हाईलाइट बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तो हमने अच्छे से यहाँ पे आई बॉल एरिया डिफाइन कर लिया। आप आई शेडो पैलेट कोई भी यूज़ कर सकते हो, but it should be matte. And अभी जो हम कर रहे हैं ब्राउ बोन हाईलाइटिंग, अगेन देखो आई को डिफाइन करेंगे तो ब्राउ बोन हाईलाइटिंग के लिए मैं ये वाला कलर पिक करूंगा। ये वाला लाइट कलर बिल्कुल भी नहीं पिक करूंगा क्योंकि ये लाइट कलर इनकी स्किन से ज़्यादा लाइट हो जाएगा एंड ज़्यादा वाइब्रेंट लगेगा। तो मैं वाइब्रेंट बिल्कुल भी नहीं करना, बिल्कुल मिनिमल सा, सो सिर्फ जो ब्राइटनेस दे। मैं यहाँ पे आपको शेडोज़ इसलिए दिखा रहा हूँ सो that कि आप कंपेयर कर सको जब भी आपने कलर्स पिक करने हैं आई शेडो के लिए या कंसीलर के लिए, तो अपने फेस के अकॉर्डिंगली ही पिक करो। जो टोन्स आपके फेस की अगर वार्म टोन्स हैं या फिर कूल टोन्स हैं तो फिर अकॉर्डिंग अकॉर्डिंगली हमें पिक करना है। आप आईज ओपन करना है। सो, अभी के लिए हमारा जो आई मेकअप है वो डन है, बस हल्की सी फिनिशिंग दूंगा ओपन आईज के साथ यहाँ से लाइक this. अगर आप काजल डालते हो that is optional, अगर नहीं भी डालते तो भी कोई दिक्कत नहीं, simple लाइनर लगाओ and you are good to go. Next is brows. तो ब्राउज के लिए अगर आपके ब्राउज स्कैंटी है या लाइट है ब्राउज तो आप gel brow powder, gel brow use कर सकते हो। अदरवाइज अगर आपके ब्राउज नॉर्मल है तो फिर हम पाउडर प्रेफर करेंगे। इनके लिए मैं पाउडर ही प्रेफर करूँगा क्योंकि ऑलरेडी जो ब्राउज हैं इनके ग्रोथ अच्छी है, तो हम यहाँ पे जो है वो पाउडर पिक करेंगे। अभी पाउडर में भी आपको कलर दिखा दूँ, देखो यहाँ पे ब्लैक है एंड then brown के मेरे पास ऑप्शंस हैं। तो जब मैं अभी कलर पिक करूँगा सो आप देखो मैं जो मीडियम ब्राउन है वो कलर पिक करूँगा पाउडर से, क्योंकि अगर जेल करूँगा वो थोड़े से ज़्यादा डिफाइन हो जाएंगे। तो हमें ब्राउज डिफाइन नहीं करने, सिर्फ हल्का सा कलर ऐड करना है, ठीक है। एंड then बाद में हम स्पूली के साथ एक्स्ट्रा कलर जो है वो रिमूव भी कर सकते हैं सो that कि ब्राउज एकदम सॉफ्ट लुक दें।
एंड then spoolie के साथ फिनिशिंग। मैं जो आज आपको यहाँ पे लुक सिखा रहा हूँ, ये लुक है आप किसी भी प्रोफेशन में कर सकते हो। देखो, अगर मान लो कोई डॉक्टर है या एडवोकेट है या फिर कॉरपोरेट में काम करता है तो डजेंट मीन कि हम लोग मेकअप वेयर नहीं कर सकते। ठीक है, आप मेकअप लगा सकते हो, बट उसमें एक चीज़ है, हाँ अगर आप ज़्यादा मेकअप के लिए यूज़ टू नहीं हो तो जो आज मैं आपको ट्यूटोरियल बता रहा हूँ इसमें से आप जो भी आपको अच्छा लगे वो आप पिक कर सकते हो। जैसे सिर्फ आई मेकअप करके जाना चाहते हो, या फिर आप ब्लशर एंड लिप पर करके जाना चाहते हो, या फिर आप सिर्फ बेस करना चाहते हो और उसके साथ लिप शेड अप्लाई करना चाहते हो, तो ये सारा आप अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज़ कर सकते हो। बट यहाँ पे मैं आपको फुल फ्लेज ट्यूटोरियल बताऊंगा जो कि एक अच्छा सा ऑफिस वाला जो लुक है वो देगा हम लोगों को। अभी यहाँ पे मैं आपको फिर से बताऊंगा कि हमने कंसीलर या फाउंडेशन कैसे पिक करना है। जो यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ, मैं कोई स्पेसिफिकली फाउंडेशन नहीं यूज़ कर रहा। मेरे पास शोपैरल की कंसीलर पैलेट है जो कि क्रीमी कंसीलर है। मीडियम टू ड्राई स्किन के लिए काफ़ी अच्छे हैं। अगर आपको आपकी स्किन के अकॉर्डिंगली कलर सेलेक्ट करने में दिक्कत आती है तो ऐसे आप पास रखो पैलेट को एंड मिरर में देख सकते हो कि कौन सा कलर आपकी स्किन के ज़्यादा क्लोज जा रहा है। और ये आई शेडो सॉरी ये कंसीलर पैलेट बहुत ही अच्छी है for normal to dry skin. तो अभी मैं यहाँ पे डायरेक्टली ब्यूटी ब्लेंडर के साथ ही काम करूँगा क्योंकि हमें ज़्यादा कवरेज नहीं देनी। तो मैं सबसे पहले ये वाला कलर पिक कर रहा हूँ, आप ऊपर देखना, सिर्फ ब्यूटी ब्लेंडर के साथ, ठीक है। नॉर्मली करो और ये काफ़ी जल्दी भी हो जाएगा मेकअप, आपको ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ेंगे। अगर आपकी स्किन एक्सट्रीमली ड्राई है then आप यूज़ कर सकते हो डायरेक्ट, मीन्स आप इसको लॉक करने के बजाय सिर्फ अप्लाई करो creamy concealer and you are good to go. और जो अमाउंट है वो आपके ऊपर डिपेंड करेगी आप कितना, इस तरफ देखना, मतलब कंसील करना चाहते हो फेस को, लुक अप, ठीक है। यहाँ पे मैंने बड़ा ही मिनिमल सा कंसीलर पिक किया और पहले मैंने ये वाला कलर लिया, ठीक है, सो that कि अंडर आई एरिया अच्छे से कंसील हो जाए। एंड then अब दोनों को मिक्स करके हम ब्राइटनेस देंगे फेस के ऊपर और एक मिनिमल सा इफेक्ट क्रिएट करेंगे। क्योंकि आज की डेट में हम कहीं पे भी जाते हैं, देखो सेल्फ केयर बहुत ज़रूरी है, अच्छे से आपको दिखना है। अगर आप अच्छे दिख रहे हो तो अच्छा इंप्रेशन भी पड़ता है आपके जॉब प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली। हाँ, बस आपने वाइल सेलेक्टिंग the foundations या फिर मेकअप कैसे करना है तो बस मिनिमल रखो, ऐसा भी नहीं करके जाना मेकअप ऑफिस के सबको ये लगे कि आप किसी फंक्शन पे आए हो। तो स्किन कंसीलिंग हम अच्छे से करेंगे।
देखना। ब्यूटी ब्लेंडर के साथ एक आपको एडवांटेज मिलती है कि आप फटाफट से कर सकते हो। आपने स्किन के ऊपर ड्रैग करना है। मोस्टली वीडियोस में मैं कहता हूँ जब हम पार्टी मेकअप करते हैं तब मैं कहता हूँ कि आपने फाउंडेशन या कंसीलर को ड्रैग नहीं करना, बट इसमें आप ड्रैग कर सकते हो क्योंकि हमें ज़्यादा थिक लेयर नहीं चाहिए फेस के ऊपर। और इस लुक के अंदर अगर आपको मतलब लगता है या आपका आउटफिट जो भी आप या जो यूनिफॉर्म डाल के जा रहे हो तो नेक एरिया हम अकॉर्डिंगली ही कंसील करेंगे। और जब भी अगर आप मान लो ब्लेजर्स डाल के जाते हो ऑफिस तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, या फिर राउंड नेक डालते हो कि जो आप मेकअप कर रहे हो वो आपके आउटफिट के ऊपर ना आए। अगर वो आएगा देखो वो पूरा दिन काफ़ी अजीब दिखेगा और सबको लगेगा कि इन्होंने तो मेकअप काफ़ी किया हो। तो इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है क्योंकि मोस्टली ऑफिस की जो ड्रेसेस होती हैं या तो जैसे अभी इन्होंने डाला वैसे ब्लेज़र होता है या फिर बिल्कुल ज़ीरो नेक भी होता है, तो अगर यहाँ पे आपके फाउंडेशन दिखेगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा फिर। ऊपर देखना। आज जो मैं इस मेकअप में फाउंडेशन कंसीलर को लॉक करूँगा तो हम यूज़ करेंगे डायरेक्ट कॉम्पैक्ट। हम लूज़ पाउडर बिल्कुल भी नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि लूज़ पाउडर क्या करेगा देखो एकदम से वो आपको फिनिश लुक देगा और वो आपके आउटफिट को कॉम्प्लीमेंट नहीं करेगी। और हमें मिनिमल सा लॉक करना है तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ मैक का studio fix N C forty two use कर रहा हूँ मैं इनकी स्किन के लिए। ऊपर देखना। एंड सबसे पहले आपने अंडर आई, आप देखो इसके साथ एक फिनिशिंग एंड कवरेज मिलेगी but at the same time natural भी लगेगा। एंड अगेन मैं कोई ब्रश नहीं यूज़ कर रहा हूँ आज, मैं सिर्फ पाउडर जो है वो पिज़्ज़ा पफ के साथ ही अप्लाई कर रहा हूँ क्योंकि नॉर्मली हमें सेल्फ में ऐसे ही करना होता है। ऊपर देखना। एंड साथ के साथ अगर आप ऑफिस के लिए जाते हो एंड आपकी स्किन is oily तो उस केस में आप जो क्रीमी ये कंसीलर मैंने यूज़ किया ये बिल्कुल भी यूज़ नहीं करोगे तो आपको फिर करना पड़ेगा कोई भी वाटर बेस या सिलिकॉन बेस्ड फाउंडेशन और कंसीलर, तो वो यूज़ कर सकते हो क्योंकि ऑयली स्किन के ऊपर अदरवाइज़ फिर मेकअप स्टे नहीं करेगा।
ठीक है, हमने ब्राउज को फिनिश कर दिया। अब जो इनके अंडर आइज़ हैं वहाँ पे मैं काजल नहीं अप्लाई कर रहा क्योंकि ये जनरली काजल नहीं लगाते, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, आइज़ को ब्लैंक नहीं छोड़ेंगे। यहाँ पे मैं ये light eyes eye shadow apply कर दूँगा। ऊपर देखना, क्योंकि इतना क्लोज मैं फाउंडेशन या फिर कॉम्पैक्ट नहीं यूज़ कर सकता था, तो बिल्कुल मैंने स्किन टोन के अकॉर्डिंगली। और कभी भी अगर आप कॉरपोरेट में हो तो colourful liners I think avoid करने चाहिए उस कल्चर के लिए। बिल्कुल नेचुरल ब्लैक या ब्राउन आप यूज़ कर सकते हो। एंड मस्कारा, लैशेज़ वेयर करना मतलब मैंडेट नहीं है कि आप लैशेज़ ही अप्लाई करके जाओगे। ठीक है, आप नॉर्मली मस्कारा यूज़ करो, बिल्कुल मिनिमल सा। ऊपर देखना, ओके। ठीक है, हमने मस्कारा किया। हाँ, अगर आपको मस्कारा अप्लाई करना अच्छा लगता है तो आप डबल कोटिंग भी कर सकते हो मस्कारा की इंस्टेड सिंगल। ठीक है, अब इनका जैसे आई मेकअप डन हो गया, बिल्कुल हमने न्यूट्रल सा रखा है। अब जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होएगा वो होएगा लिप शेड। तो हम ज़्यादा वाइब्रेंट कलर नहीं यूज़ करेंगे, मैं बिल्कुल पेस्टल सा यूज़ कर रहा हूँ, हल्का सा पीची कलर है फ्रॉम कैरेक्टर कॉस्मेटिक, तो इस शेड को अप्लाई करेंगे। अगेन द जो द लिप टेक्सचर है वो आपने अपनी स्किन के अकॉर्डिंगली ही पिक करना है, क्योंकि अगर आपके लिप्स चैप्ड हैं तो आप ग्लॉस भी अप्लाई कर सकते हो ऑफिस के लिए, बट ज़्यादा ग्लॉसी सा भी नहीं होना चाहिए जिसके अंदर स्पार्कल होते हैं। मीन्स थोड़ा सा मैट या फिर क्रीमी फिनिशिंग में जो आप लिप शेड है वो यूज़ करो। अगर ज़्यादा स्पार्कली सा ग्लॉस यूज़ करेंगे वो भी अच्छा नहीं लगेगा। एंड अवॉइड वाइब्रेंट कलर्स जैसे कि रेड है, मरून है, क्योंकि जितना मिनिमल मेकअप लुक रखेंगे उतना अच्छा लगेगा।
यहाँ पे जैसे मैंने अभी लिप शेड भी दिया है तो मैंने बिल्कुल ज़्यादा फिनिशिंग में नहीं दिया है, ठीक है। अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हो, लिप टिंट भी आप यूज़ कर सकते हो। जैसे लिप टिंट्स आते हैं, फिंगर के साथ आप लिप्स के ऊपर लगाओ एंड उसको लिप्स के साथ मिक्स करो तो वो भी काफ़ी ईजी रहता है क्योंकि ज़्यादा वाइब्रेंट नहीं आएगा उसका इफेक्ट है। एंड then अगर आपके लैश बिल्कुल स्ट्रेट हैं, अगर आपको उनको कर्ल करना है and then use this curler, but थोड़ा सा ध्यान से यूज़ कैसे करना है, आपने मिडल में देखना है एंड then आपने इसको प्रेस करना है जिसके साथ आपके आई लैश को कर्व मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो कि यहाँ पे इनके लैश के अंदर हल्का सा कर्व ऐड हो गया है और ऊपर देखना मिडल में, यस। सो मैंने दोबारा इसलिए किया है क्योंकि आपसे बात करते करते मैंने ये वाला जो हेयर का पोर्शन है वो छोड़ दिया था। आप सामने देखना एक बारी, आप सामने से देखो कि ये वाली लैश इनकी पहले स्ट्रेट आ रही थी, अब कर्व हो गई है। अब दूसरी साइड पे भी हम ऐसे करेंगे, मिडल में देखना, यस, सी ये भी ऊपर की तरफ कर्व हो गया। एंड वहाँ पे हल्का सा एक्स्ट्रा मस्कारा है उसको मैं क्लीन कर दूंगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हमारा सिर्फ फिनिशिंग पार्ट है। लुक यहाँ पे थोड़ा सा इम्प्रेशन आ गया, बट आप ऐसे फिंगर के साथ सेट कर सकते हो फिनिशिंग में। सो, अभी हमें करना है ब्लशर, बिल्कुल मिनिमल सा कलर पिक करेंगे। तो ब्लशर के लिए हम मैं यूज़ कर रहा हूँ के ब्यूटी का ब्लशर। तो ब्लशर को तो ऑब्वियस ही बात है कि ब्रश के साथ ही अप्लाई करेंगे, इसको हम हैंड्स के साथ नहीं कर सकते। बट मैंने कुछ गर्ल्स को देखा है रेडी होते हुए कि जो फटाफट से रेडी होते हुए आके करते हैं, ऐसे ब्लशर लिया, हल्का सा ऐसे चीक पे लगाया एंड गुड टू गो, तो वो भी आप कर सकते हो। छोटे छोटे से काफ़ी ट्रिक होते हैं, बट इस लुक में मैंने आपको सिर्फ एप्लीकेशंस बताई हैं कि अगर आप ऑफिस के लिए जा रहे हो तो आपको कितना सा मेकअप रखना और ईजी वे में। सो, यहाँ पे मैंने ब्लशर अप्लाई किया सिर्फ चीक्स के ऊपर, सिर्फ फ्रंट पे, बस that's it. मैं प्रॉपर कोई डायरेक्शन में नहीं लेके गया क्योंकि मुझे कोई डायरेक्शन नहीं देनी है। एंड हम यहाँ पे पार्टी मेकअप नहीं कर रहे हैं तो इसलिए हमें बिल्कुल मिनिमल सा ही इफेक्ट देना है। और ब्लशर करने के बाद उसको सेटल करने के लिए मैं एक हल्का सा ब्यूटी ब्लेंडर के साथ डैप कर दूंगा, जो कि मुझे वैसे भी अच्छा लगता है कि मेकअप जो है वो एकदम सेटल लगे स्किन के अंदर। और कोई हम नोज़ कंटूर नहीं करेंगे, सिर्फ अंडर the चिन आप हल्का हल्का सा कंटूर कर सकते हो अगर आप यूज टू हो या फिर आपको कंटूर करना पसंद है तो।
तो कॉन्टोरिंग के लिए मैं ब्राउन्जर यूज़ कर रहा हूँ फॉरएवर 52 का, और इसमें मैंने जो भी आपको ब्रांड बताए वो इजीली अफोर्डेबल भी हैं एंड इजीली अवेलेबल भी हैं मार्केट में। तो यहाँ पे हमने हल्का सा चिन को किया कंटूर, that's it. हम ज़्यादा कंटूरिंग नहीं करेंगे। एंड ऑब्वियस सी बात अगेन मैं आपको रिपीट कर दूं कि हम ये ऑफिस लुक कर रहे हैं तो ऑफिस लुक के अंदर ज़्यादा मेकअप बिल्कुल भी नहीं होता। हम ऐसे मिनिमल सा ही मेकअप रखेंगे, बस बाद में मैं इसको फिनिशिंग दे दूंगा मेकअप को, सो that कि हमारा मेकअप जो है एटलीस्ट मिनिमम आपका जो भी जॉब प्रोफाइल है उसके अकॉर्डिंगली टेन ट्वेल्व आवर स्टे करे, क्योंकि आपने पहले घर से ट्रैवल भी करना है एंड then वहाँ पे आपने ऑफिस ज्वाइन भी करना है और पूरा दिन वहाँ पे अपनी जॉब के बाद आपने घर भी आना है। तो वही होता है कि मेकअप एकदम फ्रेश रहे। तो वो फ्रेश किसके साथ रहे, जब आप मेकअप को लॉक करोगे। एंड साथ के साथ अभी हमने इनका मेकअप तो कंप्लीट कर दिया एंड हेयर भी जो वो भी यूनिफॉर्म में होने चाहिए। तो हेयर के लिए हम हल्के से स्ट्रेट हेयर इनको देंगे। रूटीन में अगर आप पोनी करते हो या फिर टाइट हेयर करते हो तो आप वैसा कर सकते हो। अदरवाइज़ लड़कियां क्या करती हैं कि जैसे एक वीकेंड के ऊपर एक अच्छा सा हेड बाथ लेके आप स्ट्रेटनिंग करवा लेते हो, जो कि थ्रू आउट ऑलमोस्ट आपका थ्री फोर डेज़ चल ही जाता है, तो वो आप कर सकते हो। यहाँ पे अभी मैं इनको थोड़ा सा हेयर में फिनिशिंग दूंगा स्ट्रेटनर के साथ, और जो हमारी ये आज की जो ऑफिस की लुक है ये हो जाएगी कंप्लीट। आप सामने देखना, अभी देखो बिल्कुल ही हमने मिनिमल सा मेकअप किया, कुछ भी ज़्यादा नहीं किया। सो, आपने ये लुक ट्राई करनी है एंड मुझे बताना है कि आपको ये सेटिस्फैक्ट्री लगा या नहीं लगा। अगर फिर भी आपको अपने प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली कोई भी दिक्कत या कोई प्रॉब्लम है, आप कुछ एक्स्ट्रा पूछना चाहते हो तो वो आप हमें कमेंट्स में पूछ सकते हो। Till then take care and bye bye.